दंतेवाड़ जिला सकते गार्मेंट की महलाओं ने संस्ता संचालकों पर आरूप लगाया है कि संचालकों द्वारा उनका शोशन किया जा रहा है इस संस्ता की 100 से अधिक महलाओं ने आरूप लगाया कि 90 दिन की सेवा के बाद भी मांदिय में बड़ोत्री नहीं की गई है संचालकों द्वारा बोला गया था कि तीन महिने तक आप लोगों को 3000 रुपए वेतन दिया जाएगा फिर आप लोगों का वेतन 8000 रुपए कर दिया जाएगा परंतु आज तक वेतन नहीं बड़ा है महिलाओं ने इसकी सिकायत कई बार कलेक्टर से की पर आज तक कोई सुनवाई नहीं ही हुई जिससे महिलाओं अपने को ठगा सा महसूस कर रही है महिलाओं का कहना है कि अगर मांदिय नहीं बड़ा जाता है तो सभी महिलाओं काम छोड़ देगी महिलाओं ने संचालग पर दुर वहवार और डराने का आरूप भी लगाया महिलाओं का कहना है कि हमारे पहले वाले ट्रेनर को ही वापस बुलाए जाए नए टेनर के साथ काम करना मुश्किल है महिला सक्तिकरण में ट्रेनिंग के लिए बोले थे किस टाइप के प्राब्राब्रा हो यहां के हम लोग मतलब बस में आते हैं हमारे लिए सुवीदा तो बस का है बाकि हमारा पंजीत करण अगरा कुछ भी नहीं है है ना हमको और फिर तीन महना के बाद बोले थे कि आठ हजार मिलेगा हम तीन महना तो कंप्रीट कर दियें तीन तीन हजार मिल चुका है लेकिन जो आठ हजार है नॉम्बर से मिल लेका है वो मिली नहीं रहा है है ना हम आठ हजार का बेट का रहे तो हमारे खादे में आज तक पैसा नहीं आया है 8-7,000 के सुर में है केमेंट, लेकिन धी महना तेरेनिम करने के अपाद में, बोले कि infrastrukturen देंगे, चौथा मेहना से आट हसार देंगे. उसमें 3 मैना 33,000 मेला लेकिन 4 मैना से पाजमार भी खतम हो गया अभी कोई सुनवाई नहीं और आगे भी वही दोल रहे हैं कि नहीं परवड़ी तक देंगे सारेश ही अलगा और जन्वारी परवड़ी सारेश ही आजा और इधर नॉम्बर दिसंबर के कोई आता पता नहीं है अपाइंबन लेटर भी यह बूल के दिया गया है कि 5 मैना तक 23,000 और जनॉरी से 6,000 और मार्ट से 8,000 हम महिला आए शुबर से आते हैं, आठवंता काम करते हैं, तो हमको यह कोशान ली रहा है, और हम अगर हमको उपना पेमे नहीं दिया जाएगा, तो हम यह काम करना चाहते हैं और छो हमारी पूराने सर है, जो हमें रू से ट्रेनिंग गिये हैं, हम उसर को अपना बुलाना चा for more information, log on to www.glips.n